नमस्कार दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत है आपका हमारे चैनल में। दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं आपको Ration Card की जो नई List है 2019 की, उसके अंदर आप अपना नाम कैसे देख सकते हैं उसके बारे में जानकारी दूंगा। चाहे आप उत्तर प्रदेश, Bihar, छत्तीसगढ़ कहीं से भी आप बिलोंग करते हो, आप अपना नाम आसानी से इस List में देख सकते हैं। बस आपको करना क्या है, पूरी वीडियो देखनी है ताकि आप ठीक से समझ सकें। तो चलिए शुरू करते हैं। तो दोस्तों, अब जो आप मेरी स्क्रीन पर देख रहे हैं ये एक एप्लीकेशन है और इस एप्लीकेशन की खास बात क्या है वो मैं आपको बताऊंगा। दोस्तों, इस एप्लीकेशन को आपको इंस्टॉल करना है प्ले स्टोर से। इसका लिंक मैंने आपको डिस्क्रिप्शन में भी दिया है, आप इसे वहां से भी इंस्टॉल कर सकते हैं। तो दोस्तों, बात करते हैं इस एप्लीकेशन की खासियत की। दोस्तों, अगर हम दूसरे एप्लीकेशन में या कहीं से नाम देखते हैं तो हमें कई बार तरीका पता नहीं होता कि किस तरह से हम अपना नाम देखें। लेकिन यहाँ पर जब भी आप किसी राज्य का Ration Card देखने की कोशिश करेंगे तो जब भी आप उस पर क्लिक करेंगे तो पहले आपको समझाया जाएगा कि आपको क्या-क्या करना है और उसके बाद आप जब समझ जाएंगे तो बड़े ही आसानी से आप यहाँ पर अपने Ration Card ki list देख सकते हैं। जैसे कि हम यहाँ पर उत्तर प्रदेश पर क्लिक कर देते हैं, ठीक है। हमने उत्तर प्रदेश के Ration Card ki list देखनी है तो हमने इस पर क्लिक कर दिया। आप किसी और राज्य की भी देख सकते हैं। अब आप यहाँ पर नीचे देखेंगे तो आपको पूरी डिटेल में पहले यहाँ पर समझाया गया है कि आपको करना क्या है, Ration Card ki list आप कैसे देखें। तो आप इसको आप पढ़ेंगे तो आप बिल्कुल आसानी से समझ जाएंगे कि आपको पहले क्या करना है, उसके बाद क्या करना है, कहाँ पर क्लिक करना है, किस तरह से आप List देख सकते हैं। तो जब आप देखिए नीचे जाएंगे तो फिर यहाँ पर आपको ऑप्शन बताया गया है कि आपको सारी चीज़ें कि क्लिक करेंगे तो क्या होगा, क्या आएगा, उस पर क्या क्लिक करना है, सारा समझाया गया है यहाँ पे। तो हम नाम देखने वाले हैं तो हमें यहाँ पर क्लिक करना होगा। जैसे कि यहाँ पर लिखा भी हुआ है कि सबसे पहले हमें यहाँ पर क्लिक करना होगा। तो ठीक है, देखिए यहाँ पर लिखा है सबसे पहले हमें यहाँ क्लिक करना होगा, तो हम यहीं पर क्लिक कर देते हैं। इसमें ये हमें समझाया था। अब हमने यहाँ पर क्लिक कर दिया है। अब ये थोड़ा टाइम लेगा। अब देखिए ये पेज ओपन हो रहा है। अब देखिए ओपन होने के बाद देखिए आप देख सकते हैं Ration Card उत्तर प्रदेश का जो साइट है वो खुल चुका है। अब यहाँ पर हम थोड़ा नीचे जाएंगे तो नीचे जाकर हमें यहाँ पर क्लिक करना है, पात्रता सूची में नाम खोजें। इसी तरह से ये आपको, आप अगर Bihar का भी देखना चाहते हैं तो उसमें भी आपको समझाया जाएगा कि आपको कहाँ कहाँ क्लिक करना है। जैसे कि मैंने पहले इसमें पढ़ लिया था कि हमें यहाँ पर कहाँ कहाँ क्लिक करना है। तो ये जो आपको दिख रहा है कि पात्रता सूची के अंदर नाम खोजें, तो हमें यहीं पर क्लिक करना है। अब हम यहाँ पर क्लिक कर देते हैं, ठीक है। अब यहाँ पर हमने क्लिक कर दिया। इसके बाद एक पेज खुलेगा जहाँ पर हमें डिटेल्स पूछी जाएगी। अब वो डिटेल्स क्या पूछी जाएगी वो मैं आपको बताता हूँ। जैसे कि ये पेज खुलेगा, क्योंकि ये थोड़ा सरकारी वेबसाइट होती है, थोड़ा टाइम लगाती हैं। अब देखिए ये इस तरह का पेज आ गया। अब यहाँ पर आपको दो ऑप्शन दिखेंगे कि या तो आप अपने Ration Card नंबर से अपना नाम सर्च कर लीजिए, ठीक है, या तो आप अपने Ration Card से नंबर, नाम सर्च कर लीजिए, या फिर ये दूसरा ऑप्शन आपको दिख रहा है कि Ration Card का अन्य विवरण से आप नाम सर्च कर लीजिए। तो हम यहाँ पर, हमारे पास Ration Card नहीं है इसीलिए हम Ration Card ki list में नाम देखना चाहते हैं, तो हम Ration Card अन्य विवरण जो लिखा है, मतलब अलग तरीके से हम दूसरे तरीकों से Ration Card में नाम देखना चाहते हैं, तो हमने यहाँ क्लिक कर दिया है।
अब यहाँ पर अगर हमने क्लिक कर दिया तो अब हमें यहाँ से कुछ चीज़ें पूछी जाएगी, जैसे कि हमारा ज़िला कौन सा है, क्षेत्र कौन सा है, हम किस खंड से विकास मतलब टाउन हमारा कौन सा है, कार्ड का प्रकार कौन सा है, मुखिया का नाम, ये कुछ चीज़ें पूछी जाएगी। तो चलिए हम यहाँ पर इस फॉर्म को भर देते हैं। तो सबसे पहले आपको ज़िला चुनना होगा, आपका जो भी ज़िला है आप उसको सेलेक्ट कर लीजिएगा। आपको यहाँ पर जो भी जिस ज़िले से आप बिलोंग करते होंगे वो आपको यहाँ सेलेक्ट करना पड़ेगा। अब उसके बाद सेकंड ऑप्शन में क्षेत्र आपका नगरीय है या ग्रामीण है तो वो आपको सेलेक्ट करना पड़ेगा यहाँ पर, ठीक है। उसके बाद किस आप एरिया से बिलोंग करते हैं वो आपको यहाँ पे सेलेक्ट करना पड़ेगा। आपके कार्ड का प्रकार क्या है, मतलब किस तरह का कार्ड है, तो ज़्यादातर लेडीज़ों के नाम पर ही होता है, तो ये जो सेकंड नंबर का ऑप्शन है आपको यही सेलेक्ट करना पड़ेगा, गृहस्थी वाला, पात्र गृहस्थी। उसके बाद मुखिया का नाम आपको लिखना है हिंदी में या इंग्लिश में, आप कुछ भी लिख सकते हैं। तो चलिए हम यहाँ पर इंग्लिश में लिख देते हैं। ये मुखिया का नाम हमने लिख दिया। अब उसके बाद हमें करना क्या है, नीचे आपसे एक और ऑप्शन पूछा गया है कि आपके मुखिया के पिता का नाम। अब ये ऑप्शनल है, आप इसे लिखना चाहें तो लिख सकते हैं, नहीं लिखना चाहें तो कोई बात नहीं। उसके बाद आपसे एक ऑप्शन पूछा गया है यहाँ पर कि देखिए, उसके बाद आपसे ये कैप्चा कोड, जो एक कैप्चा कोड दिया गया है, ये कैप्चा कोड आपको यहाँ पर भरना पड़ेगा। तो ये जो सामने आपके इसके सामने एक नंबर दिखाई दे रहे हैं, ये आपको भरना है, जैसे कि वी बी, आपको जो भी दिखाई दे आपको वो बिल्कुल ठीक ठीक भरना है, छोटे अक्षर हों चाहे बड़े अक्षर हों, वो आपको ठीक ठीक यहाँ पर भरना है। जैसे कि हमने यहाँ पर भर दिया है, आप भी देख सकते हैं। और उसके बाद ये जो खोजें लिखा हुआ है, यहाँ खोजें पर हमें क्लिक करना है। बस अब हमने यहाँ पर क्लिक कर दिया। अगर आपका नाम इस तरह के कोई List में, अब देखिए यहाँ पर पूरी List आ चुकी है। जैसे कि हमने जो नाम डाला था गुड्डी, तो गुड्डी नाम के बहुत सारे यहाँ पर लोग हैं, मुखिया हैं, जिनके Ration कार्ड का नंबर आगे लिखा हुआ है और सेकंड उनका कार्ड का प्रकार, उसके बाद उनका नाम लिखा हुआ है, नाम के आगे उनके पिता का नाम लिखा है। अब मान लीजिए अगर आपको, क्योंकि गुड्डी देखिए यहाँ पर बहुत सारे हैं, तो आप उनके पिता के नाम के आधार पर उनको आप इस पर देख लीजिए और पहचान लीजिए, और उसके बाद अपना Ration कार्ड नंबर आप जो लिखा हुआ है सामने उसको आप यहाँ से लिख लीजिए। और उसके बाद आपको देखिए सारा एड्रेस वगैरह सब कुछ नज़र आ जाएगा। और लास्ट में जो ये आपको व्यू का जो एक ऑप्शन दिख रहा है, आप यहाँ पर क्लिक करेंगे तो आपको उनके Ration कार्ड की डिटेल भी आपके फ़ोन पर मिल जाएगी, जिसे आप प्रिंट भी कर सकते हैं। तो इस तरह से आप बहुत ही सिंपल तरीके से आप अपना Ration कार्ड यहाँ से देख सकते हैं। देखिए ये Ration कार्ड का पूरा उनका ब्यौरा जो है यहाँ पर आ चुका है, ठीक है। तो इस तरह से आप Ration कार्ड देख सकते हैं, चाहे वो you, UP, Bihar, Uttar Pradesh, मतलब कहीं का भी भारत में आपको Ration कार्ड देखना है तो आप यहाँ पर देख सकते हैं। पहले यहाँ पर आपको अच्छे तरह से समझाया जाएगा, सारी चीज़ें बताई गई हैं, आप उन्हें पढ़िए और उस चीज़ को आप फॉलो कीजिए तो आप सारे जगहों के Ration कार्ड को आप देख सकते हैं, List में अपना नाम देख पाएंगे। तो दोस्तों ये जानकारी आपको कैसे लगी प्लीज़ हमें कमेंट करके ज़रूर बताइए। अगर अच्छी लगी तो प्लीज़ इसे लाइक कीजिए, दोस्तों परिवार के साथ इसे शेयर जरूर कीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए। आपकी स्क्रीन के ऊपर सब्सक्राइब के लाल निशान पर टच करके और उसके बाद घंटे के निशान पर जरूर टच कीजिए ताकि आपको हमारी बनाई हुई नई नई वीडियो लगातार मिलती रहे। ये बिल्कुल फ्री होता है और आप इससे ज़्यादा से ज़्यादा फ़ायदा उठा सकते हैं। तो अभी के लिए इतना ही, धन्यवाद।